नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं hp gk का मॉक टेस्ट टू, जिसमें हम 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे hp gk का, और सभी क्वेश्चन हम फुल एक्सप्लेनेशन में डिस्कस करेंगे ताकि आपको आने वाले hp TET के एग्जाम में हेल्प मिल सके। तो जो भी कैंडिडेट PREPARATION कर रहे हैं hp TET की, वीडियो को जरा भी मिस ना करें और वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि वीडियो के अंत में हम पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे पूछेंगे, जिनका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले का प्रसिद्ध लोक नृत्य लंगडार माँ है? आपके ऑप्शन है लाहौल स्पीति, किन्नौर, कुल्लू या फिर चंबा। बताइए राइट आंसर क्या होगा, कौन से जिले का प्रसिद्ध लोक नृत्य है लंगडार माँ? तो ये है लाहौल स्पीति का, ऑप्शन नंबर ए यहाँ हमारा राइट आंसर होगा। लाहौल स्पीति का लोक नृत्य प्रसिद्ध लंगमारडा। इसके अलावा लोक नृत्य जो लाहौल स्पीति में किए जाते हैं, देखिए शांद, राक्षस नृत्य, इसको मुखौटा नृत्य भी बोला जाता है या छम्ब नृत्य भी इसको कहते हैं। ये जो नृत्य है ये लाहौल स्पीति और लगभग किन्नौर में भी ये नृत्य किया जाता है, राक्षस नृत्य या मुखौटा नृत्य। लंगमारडा नृत्य जो है ये है लाहौल स्पीति का। इसके अलावा किन्नौर में देखिए कौन कौन से नृत्य किए जाते हैं। कियांग जो है काफ़ी लोकप्रिय नृत्य है ये लाहौल किन्नौर का। उसके अलावा बाक्यांग जो नृत्य है ये किन्नौर में किया जाता है। बोन यांगछू और जापरो नृत्य जो है ये किन्नौर के नृत्य हैं। कुल्लू की अगर हम बात करें तो कुल्लू का देखिए कार्थी और कथड़ी नृत्य, कई बार इनसे क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। कार्थी या फिर और कथड़ी नृत्य कहाँ किए जाते हैं, ये है कुल्लू के प्रसिद्ध लोक नृत्य। इसके अलावा खड़े आतर लोक नृत्य, दरवेणी लोक नृत्य, ये हैं कुल्लू के नृत्य। चंबा की देख लीजिए, चंबा में डांगी, डेपक, डंडारस, सीकरी, चुराही और न्वाला लोक नृत्य जो हैं ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में ये किए जाते हैं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश में स्थित नोगली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की निष्पादन एजेंसी कौन सी है? एग्जीक्यूटिव एजेंसी कौन सी है नोगली हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की? ऑप्शन देखिए यहाँ पर H P S C B, N H P C, N T P C या फिर बी बी एम बी। बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर होगा option number A. Nogli hydro electric project की जो एग्जीक्यूटिव एजेंसी है वो है H P S E B. Full form क्या है इसकी? फुल फॉर्म है Himachal Pradesh state electricity board. इसके अलावा H P S E B के अंतर्गत कौन कौन सी परियोजनाएं आती हैं, देखिए ध्यान दीजिए। एक तो नोगली हाइड्रो प्रोजेक्ट हो गई, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, उसके अलावा और ये प्रोजेक्ट जो है ये कहाँ पर है, ये है कांगड़ा में, ये भी याद रखिए। नोगली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है कहाँ पर है, कांगड़ा में। इसके अलावा देखिए कौन कौन से प्रोजेक्ट जो हैं वो काम कर रहे हैं H P S E B agency के अंतर्गत। गज ये भी कांगड़ा में है, बिनवा कांगड़ा में है, बनेर परियोजना कांगड़ा में है, बड़ा बंगाल प्रोजेक्ट ये भी कांगड़ा में है। इसके अलावा बस्सी पावर प्रोजेक्ट ये मंडी में है, ये भी इसी एग्जीक्यूटिव एजेंसी के अंतर्गत आता है। लारजी ये कुल्लू ये भी इसी एग्जीक्यूटिव एजेंसी के अंतर्गत। आंध्रा जल विद्युत परियोजना ये शिमला में है, ये भी H P S C B के अंतर्गत। घानबी परियोजना ये भी शिमला में है, ये भी इसी एग्जीक्यूटिव एजेंसी के अंतर्गत। संजय विद्युत परियोजना या भावा परियोजना ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है, ये भी इसी एजेंसी के अंतर्गत कार्य कर रही है। और थिरोट जल विद्युत परियोजना जो कि लाहौल स्पीति में है, ये भी इसी एजेंसी के अंतर्गत। और गिर परियोजना जो है ये है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में, ये भी इसी एजेंसी के अंतर्गत कार्यरत है। इसके अलावा एन एन एच पी सी की देख लीजिए, एन एच पी सी की फुल फॉर्म है नेशनल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। इसके अंतर्गत जो परियोजनाएं चली हुई हैं, चंबा की चमेरा वन, चमेरा टू, बैरास्यूल ये भी चंबा में, होली हाइड्रल प्रोजेक्ट ये भी चंबा में है, ये चल रही हैं एन एच पी सी के अंतर्गत। और पार्वती परियोजना जो कि कुल्लू में है, ये भी एन एच पी सी के अंतर्गत। इसके अलावा चंबा में देखिए कुठेर जल विद्युत परियोजना है, ये चल रही है जे एस डब्ल्यू एग्जीक्यूटिव एजेंसी के अंतर्गत, यानी कि जिंदल साउथ वेस्ट कंपनी जो है ये इसको चला रही है कुठेर जल विद्युत परियोजना जो कि चंबा में है। बसपा परियोजना जो है कहाँ पर है, ये है किन्नौर में। कहाँ पर? किन्नौर में बसपा परियोजना है, ये भी जे एस डब्ल्यू के अंतर्गत ही कार्यरत है। इसके अलावा एन टी पी सी की अगर हम बात करें तो एन टी पी सी की फुल फॉर्म देखिए नेशनल थर्मल पावर प्रोजेक्ट, इसके अंतर्गत परियोजना काम कर रही है कोल जल विद्युत परियोजना जो कि बिलासपुर में ये चली हुई है, ये चली है एन एन टी पी सी के अंतर्गत कार्यरत है ये वाली परियोजना। बी बी एम बी देख लीजिए, B B M B Bhakra Beas management board, full form इसकी भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड। इसके अंतर्गत जो कार्यरत है परियोजना वो है पोंग हाइड्रो प्रोजेक्ट कांगड़ा में चल रही है, और भाखड़ा नंगल परियोजना, ये दोनों ही बी बी एम बी के अंतर्गत कार्यरत हैं। इसके अलावा एजेंसी देखिए P S P C L, एक एजेंसी ये भी है, इनके पंजाब स्टेट पावर कॉरपोरेशन, इसके अंतर्गत जो कार्यरत है परियोजना वो है शानन जल विद्युत परियोजना। शानन जल विद्युत परियोजना मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, ये चली हुई है P S P C L के अंतर्गत। शानन जल विद्युत परियोजना जो है हिमाचल की सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना है। इसके अलावा एस जे वी एन भी है एक agency, S J V N Sutlej जल विद्युत निगम, इसके अंतर्गत जो परियोजनाएं कार्यरत हैं, एक तो नाथपा झाकड़ी किन्नौर में है और धौलासिद्ध परियोजना हमीरपुर में कार्यरत है। तो ये सारी परियोजनाएं जो है इन इन एजेंसियों के अंतर्गत ये कार्यरत हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिरमौर राज्य में पजौता आंदोलन किस वर्ष हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपके ऑप्शन 1935, 1937, 1939 या 1942। बताइए सिरमौर राज्य का जो पजौता आंदोलन हुआ था वो किस वर्ष हुआ था? ये हुआ था 1942, 1942 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ हमारा राइट आंसर होगा। इसके साथ देखिए सिरमौर का जो प्रजामंडल है उसकी स्थापना कब हुई थी? उसकी स्थापना हुई थी 1934, 1934 में सिरमौर प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था धामी गोली कांड, उसमें शिमला हिल स्टेट हिमालयन रियासती प्रजामंडल के नेता जो थे तो वो थे भागमल सोठा। कौन थे? भागमल सोठा। इसके अलावा सुकेत सत्याग्रह जो है ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुकेत सत्याग्रह कब हुआ था? ये हुआ था 18 फरवरी 1948 को। सुकेत सत्याग्रह 18 फरवरी 1948 को। किसके नेतृत्व में हुआ था सुकेत सत्याग्रह? हुआ था पंडित पद्मदेव जी के नेतृत्व में।
इसके अलावा Himalaya hill state regional council की स्थापना कब हुई थी? ये भी important question. Himalaya hill state regional council की स्थापना ये हुई थी 1946 में, 1946 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे Swami Purnanand. Himalayan hill state regional council के अध्यक्ष स्वामी पूर्णानंद, स्थापना 1946। इसके अलावा एक और पॉइंट देखिए, अस्थाई हिमाचल सरकार की स्थापना कब हुई थी? ये भी कई बार क्वेश्चन जो वो रिपीट हो चुका है। अस्थाई हिमाचल सरकार की स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1948 को। कब हुई थी? 26 जनवरी 1948 को। और इसके जो प्रधान थे वो सिरमौर के शिवानंद रमौल जी इसके प्रधान थे अस्थाई हिमाचल सरकार के। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर पूछा गया है, तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में किस दिल्ली सुल्तान ने नगरकोट का गढ़ या किला घेर लिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तेरह सौ पैंसठ में ऑप्शन देखिए, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या इब्राहिम लोदी। बताइए राइट आंसर। तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में किस दिल्ली के सुल्तान ने नगरकोट का किला या गढ़ जो उसको घेर लिया था? तो उसको घेरा था फिरोज शाह तुगलक ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ फिरोज शाह तुगलक राइट आंसर होगा। तो उस समय कांगड़ा का शासक जो था वो था रूपचंद। जब ये किला घेरा था तो कांगड़ा का शासक था रूपचंद। तेरह सौ पैंसठ में ही फिरोज शाह तुगलक जो था ज्वालामुखी से तेरह सौ पुस्तकें जो था वो अपने साथ ले गया था। संस्कृत की ये पुस्तकें थी, ये अपने साथ ले गया। और उसने फारसी के प्रसिद्ध लेखक जो थे अज्जुद्दीन खालिद खानी, ये देखिए ये भी आपने नाम याद रखना है, फारसी के प्रसिद्ध लेखक थे अज्जुद्दीन खालिद खानी जो थे, इनसे उन्होंने इन सभी पुस्तकों को फारसी में अनुवाद करवाया था। संस्कृत की पुस्तकों का फारसी में अनुवाद करवाया था। पुस्तकें कितनी लेकर गया था? तेरह सौ पुस्तकें। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुटलैहड़ रियासत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? कुटलैहड़ रियासत, ऑप्शन है जसपाल, बाहुसेन, पूरबचंद, अजय चंद। बताइए कुटलैहड़ रियासत की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? कुटलैहड़ रियासत की स्थापना की थी जसपाल ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ राइट आंसर होगा, जसपाल ने इसकी स्थापना की थी। बाहुसेन जो थे, बाहुसेन ने मंडी रियासत की स्थापना की थी। कौन सी रियासत की? मंडी रियासत या मंडी राज्य की स्थापना की थी। पूर्वचंद जो है, पूर्वचंद ने जसवां रियासत की स्थापना की थी। ये मंडी और ये जसवां रियासत की स्थापना पूर्वचंद ने। अजय चंद जो है, अजय चंद ने नालागढ़ या हंडूर रियासत की स्थापना की थी। नालागढ़ रियासत या हंडूर रियासत की स्थापना की थी अजय चंद जी ने। इसके अलावा रियासतों से भी कई बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। देखिए सिरमौर रियासत की बात है हम, सिरमौर रियासत किसने स्थापना की थी? राजा रसालू। याद रखें, राजा रसालू ने सिरमौर रियासत की। धामी रियासत किसने स्थापना की थी? गोविंद पाल ने। गोविंद पाल धामी रियासत की। नूरपुर रियासत, देखिए नूरपुर रियासत स्थापना की थी जेठ पाल ने। जेठ पाल ने नूरपुर रियासत की स्थापना। क्योंथल देख लीजिए, क्योंथल क्योंथल जो रियासत है इसकी स्थापना की थी गिरी सेन ने। किसने की थी? गिरी सेन ने। और ठियोग रियासत जो है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है, ठियोग रियासत इसके बारे में पूछा गया है, तो ये की थी जयचंद ने ठियोग रियासत की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछा गया है, प्रसिद्ध व्यक्ति भाई हृदयराम किस जिले से संबंधित हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन है कांगड़ा, मंडी, सोलन या फिर शिमला। बताइए हृदयराम जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट से, कौन से जिले से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है मंडी जिले से। ऑप्शन नंबर बी मंडी यहाँ पर राइट आंसर होगा। देखिए इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। प्रसिद्ध व्यक्ति हैं हृदयराम। ये जो थे गदर पार्टी के संस्थापक सदस्य थे और स्वतंत्रता संग्राम के क्रांतिकारियों में ये भाई जी के नाम से प्रसिद्ध थे। किस नाम से जाना जाता था इनको? भाई जी के नाम से, स्वतंत्रता संग्राम के इसमें, और गदर पार्टी के संस्थापक सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डूंगरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? डूंगरी मेला, ऑप्शन देखिए कुल्लू, सिरमौर, लाहौल स्पीति या शिमला। बताइए राइट आंसर। तो डूंगरी मेला जो है ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। ये डूंगरी मंदिर, हडिम्बा देवी का मंदिर जो उसको डूंगरी मंदिर भी बोला जाता है, तो ये कुल्लू के मनाली में ये मेला मनाया जाता है, डूंगरी मेला। इसके अलावा देखिए भुंडा उत्सव जो है ये निरमंड कुल्लू में से हिमाचल प्रदेश का कुंभ मेला भी कहा जाता है। ये कुल्लू में मनाया जाता है भुंडा उत्सव। भुंडा उत्सव इसे हिमाचल का कुंभ मेला भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है कुंभ मेला? क्योंकि ये बारह साल बाद ये मेला जो है ये मनाया जाता है। बूढ़ी दिवाली ये भी निरमंड कुल्लू में, और सारही यात्रा ये नगर कुल्लू में ही यही उत्सव जो है मनाया जाता है, सारही यात्रा। सिरमौर में जो मेले उत्सव मनाए जाते हैं, त्रिलोकपुर मेला, रेणुका मेला, बावन द्वादशी मेला, ये हैं सिरमौर के। लाहौल स्पीति अगर हम बात करते हैं तो लाहौल स्पीति और किन्नौर में देखिए लोसर उत्सव, ये दोनों ही लाहौल स्पीति और किन्नौर में मनाए जाते हैं लोसर उत्सव। लोसर उत्सव का संबंध है नव वर्ष के आगमन पर। कब मनाया जाता है? नव वर्ष के आगमन पर लोसर त्यौहार जो है ये किन्नौर और लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। फुलैच, फुलैच जो है ये किन्नौर में फूलों का उत्सव है, फुलैच किन्नौर में मनाया जाता है ये वाला उत्सव। लदारचा मेला काजा लाहौल स्पीति में मनाया जाता है, लदारचा मेला। इसके अलावा पोरी मेला या त्रिलोकनाथ मेला, पोरी मेला या त्रिलोकनाथ मेला ये भी उदयपुर लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। कई बार ऑप्शन में उदयपुर ही आता है तो आपने ध्यान रखना है। पोरी मेला या त्रिलोकीनाथ, त्रिलोकनाथ मेला ये उदयपुर लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। गोची उत्सव जो है ये भी केलांग लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। शिमला में देखिए, शिमला के कौन कौन से प्रसिद्ध मेले हैं? भैंसों का मेला, याद रखें आप, शिमला के जो प्रसिद्ध मेले देखिए, एक तो हो गया भैंसों का मेला, मशोबरा में मनाया जाता है ये शिमला में। सिप्पी मेला ये भी मशोबरा शिमला में। पत्थर का खेल ये हलोग शिमला में मनाया जाता है। फाग और लबी मेला ये रामपुर में मनाया जाता है, रामपुर शिमला में फाग ये लबी मेला। पूरग मेला जो है ये कोटखाई शिमला में मनाया जाता है।
इसके अलावा देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। कुछ मेलों के नाम हैं। सुई मेला कहाँ मनाया जाता है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में? नागनी मेला या नागनी मेला कौन से डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है? और सेचू मेला। आप प्लीज़ इनके आंसर जो हैं तीनों ही मेलों के सही आंसर कौन कौन से जिलों में मनाए जाते हैं, प्लीज़ शेयर करें कमेंट सेक्शन में। सुई मेला, नागनी मेला और सेचू मेला कौन कौन से जिलों में ये मनाए जाते हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने डेवलपमेंट ब्लॉक या विकास खंड हैं? ऑप्शन 75, 78, 79, 82। हिमाचल प्रदेश में कुल कितने डेवलपमेंट ब्लॉक हैं? तो वर्तमान की अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश में जो विकास खंड या डेवलपमेंट ब्लॉक हैं वो हैं 88। कितने हैं? 88। ऑप्शन में नहीं है इधर दिया गया, तो आपने याद रखना है। वर्तमान में एट प्रेजेंट जो हिमाचल के डेवलपमेंट ब्लॉक हैं वो हैं 88, 88 ब्लॉक हैं। पंचायतों की अगर बात करें, पंचायतें जो हिमाचल प्रदेश में 3615 पंचायतें हिमाचल प्रदेश में एट प्रेजेंट हैं। पॉपुलेशन देखिए, पॉपुलेशन हिमाचल की कितनी है? अड़सठ लाख चौंसठ हज़ार छः सौ दो, ये है एचपी की पॉपुलेशन। सेक्स रेशो कितना है हिमाचल का? पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था, नौ सौ चौहत्तर, nine hundred seventy four sex ratio Himachal का। इसके अलावा देखिए हिमाचल प्रदेश का सबसे कम लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा है? ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है। हिमाचल प्रदेश का सबसे कम लिंग अनुपात वाला जिला, तो वो वाला जिला है किन्नौर जिला, इसका लिंग अनुपात है 819। अधिक लिंग अनुपात वाला जिला हमीरपुर जिला, इसका लिंग अनुपात है 1095। इसके अलावा जनसंख्या घनत्व जो है हिमाचल प्रदेश का वो कितना है? देखिए जनसंख्या घनत्व हिमाचल का है 123 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। कितना है? 123 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। यह है हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1986 ईस्वी में बघानी के युद्ध में गुरु गोविंद सिंह ने बिलासपुर के किस शासक को हराया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, 1986 में बघानी का जो युद्ध हुआ था गुरु गोविंद सिंह और किनके बीच हुआ था, जिसमें गुरु गोविंद सिंह ने उनको हराया था? ऑप्शन है अनंत चंद, बीरचंद, अजय चंद या भीमचंद। बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो ये युद्ध जो था बघानी का युद्ध गुरु गोविंद सिंह और भीमचंद जी के मध्य हुआ था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ हमारा राइट आंसर होगा। हुआ कब था? सोलह सौ छियासी, सिक्सटीन एट्टी सिक्स ईस्वी में, याद रखें आप। इसमें भीमचंद को हराया था उन्होंने। और बघानी कहाँ पर हुआ था? बघानी कहाँ है? बघानी जगह जो है वो सिरमौर जिले में पांवटा साहिब के समीप ये जगह पड़ती है बघानी। इसके अलावा देखिए सोलह सौ पचासी ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह मंडी आए थे। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुरु गोविंद सिंह मंडी कब आए थे? ये आए थे 1685 ईस्वी में। इसके अलावा अनंत चंद कहलूर रियासत के अंतिम शासक थे, कहलूर रियासत के। तो कहलूर जो रियासत थी उसकी स्थापना किसने की थी? बीरचंद ने। ये जो बीरचंद है इन्होंने कहलूर रियासत की स्थापना की थी। और अंतिम जो इस रियासत के राजा थे वो थे आनंद चंद, कहलूर रियासत के अंतिम अंतिम आनंद चंद, और स्थापना की थी सॉरी बीरचंद ने। इसके अलावा अजय चंद जो है, ये अजय चंद देखिए, अजय चंद संस्थापक थे नालागढ़ हंडूर रियासत के। पिछले ही क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया था, नालागढ़ या हंडूर रियासत के संस्थापक थे अजय चंद।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम स्पीकर कौन थे? ऑप्शन है किशन चंद, जयवंत राम, करमचंद या विद्याधर। बताइए राइट आंसर। तो हिमाचल प्रदेश विधानसभा के जो प्रथम स्पीकर थे वो थे Jaywant Ram. Option number B यहाँ हमारा राइट आंसर है। एट प्रेजेंट अगर वर्तमान की हम बात करें तो वर्तमान में हिमाचल प्रदेश विधानसभा के स्पीकर कौन है? वो हैं कुलदीप सिंह पठानिया। कौन है? कुलदीप सिंह पठानिया जो है वो वर्तमान में हिमाचल प्रदेश विधानसभा के स्पीकर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? ऑप्शन है शिमला, हमीरपुर, मंडी या फिर कांगड़ा। बताइए एचपी का सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? वो है मंडी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ हमारा राइट आंसर होगा, मंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, शूलनी मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? शूलनी मेला कौन सी जगह पर मनाया जाता है? ऑप्शन है सोलन, सुंदरनगर, पालमपुर या नादौन। बताइए कहाँ पर मनाया जाता है शूलनी मेला? तो ये मनाया जाता है सोलन डिस्ट्रिक्ट में। Option number A right answer होगा। इसके अलावा सारही मेला जो है, सारही मेला ये भी सोलन डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, सारही मेला। अर्की में ये मेला मनाया जाता है सोलन में। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश का भरमौर क्षेत्र किस जनजाति द्वारा बसा हुआ है? ऑप्शन है लाहौल, पंगवाल, किन्नौर या गद्दी। बताइए भरमौर क्षेत्र जो है हिमाचल प्रदेश का किस जनजाति द्वारा बसा हुआ है? तो भरमौर क्षेत्र में जो जनजाति निवास करती है वो है गद्दी जनजाति। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा गद्दी। इसके अलावा देखिए किन्नौर की अगर हम बात करें तो किन्नौर में कौन कौन सी जनजाति निवास करती हैं? जाड किन्नौर में, किन्नर जनजाति भी किन्नौर में पाई जाती है। अब किन्नर जनजाति जो है इसको अश्वमुख वाले लोग भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया था एग्जाम में, अश्वमुख वाले लोग ये कहा जाता है किन्नर जनजाति को। तथा किन्नर जनजाति जो है इसको खोसिया के नाम से भी जाना जाता है, खोसिया, ये भी किन्नर जनजाति को जाना जाता है खोसिया। लाहौल स्पीति की प्रमुख जनजातियां जो हैं लाहौल स्पीति की वो हैं स्वांगला, भोट, ये हैं लाहौल स्पीति की स्वांगला और भोट जनजातियाँ। पंगवाल जो हैं पांगी, चंबा में ये जनजाति निवास करती है पंगवाल, इसलिए इनका नाम पंगवाल रखा गया है। गुज्जर जनजाति जो है, गुज्जर जनजाति किसे अपना पूर्वज मानती है? ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गुज्जर जनजाति जो है हिमाचल में जो है ये किसे अपना पूर्वज मानती है? तो हूणों को ये अपना पूर्वज मानती है गुज्जर जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, शिला चोटी हिमाचल प्रदेश की किस पर्वतमाला में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन है शिवालिक, मध्य हिमाचली श्रृंखला, जास्कर पर्वतमाला या इनमें से कोई नहीं। बताइए शिला चोटी जो है हिमाचल प्रदेश की किस पर्वतमाला में स्थित है? तो ये स्थित है जांस्कर पर्वतमाला में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा। शिला चोटी जो है हिमाचल की सबसे ऊंची चोटी है, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है और इसकी जो ऊंचाई है वो है सात हज़ार छब्बीस मीटर।
सबसे ऊंची चोटी। इसके अलावा शिवालिक की बात करें, शिवालिक या इसे बाहरी हिमालय भी कहा जाता है, बाहरी हिमालय या शिवालिक। इसका जो अर्थ है, शाब्दिक अर्थ है शिव की जटाएं या शिव के केस गुच्छ। याद रखें आपको, शिवालिक का शाब्दिक अर्थ शिव की जटाएं या शिव के केस गुच्छ। और प्राचीन में शिवालिक को मैनाक पर्वत कहा जाता था, मैनाक पर्वत ये कहा जाता था शिवालिक को। मध्य हिमाचली श्रृंखला या लघु हिमालय भी इसको कहा जाता है। इसमें धौलाधार और पीर पंजाल पर्वतमालाएं आती हैं, धौलाधार और पीर पंजाल पर्वतमालाएं। अब धौलाधार जो पर्वतमाला है इसको प्राचीन में कहा जाता था मौलाक, मौलाक पर्वत इसको कहा जाता था प्राचीन में। मैनाक कहा जाता था शिवालिक को और मौलाक कहा जाता है धौलाधार को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन्नौर जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? किन्नौर जिले का मुख्यालय, ऑप्शन है पूह, कल्पा, रिकांगपियो या काजा। बताइए किन्नौर जिले का मुख्यालय। किन्नौर जिले का मुख्यालय है रिकांगपियो, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर। अब मुख्यालय की अगर बात करें तो सिर्फ चार डिस्ट्रिक्ट जो हैं उनके मुख्यालय आपने याद करने हैं। किन्नौर का रिकांगपियो हो गया, कांगड़ा का धर्मशाला मुख्यालय और लाहौल स्पीति का केलांग मुख्यालय और सिरमौर का नाहन मुख्यालय। ये चार डिस्ट्रिक्ट जो हैं इनके नाम, मुख्यालय के नाम आपने याद रखने हैं। बाकी जो जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं हिमाचल के उनका मुख्यालय जो है वो उनके स्वयं के डिस्ट्रिक्ट ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंडी नगर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? मंडी नगर की स्थापना ऑप्शन 1527, 1533, 1542 या 1547। बताइए राइट आंसर क्या होगा? मंडी नगर की स्थापना या मंडी शहर की स्थापना। तो मंडी नगर या मंडी शहर की स्थापना हुई थी 1527 ईस्वी में, option number A right answer. किसने की थी? अजबर सेन ने। अजबर सेन ने मंडी शहर, मंडी नगर की स्थापना की थी और अजबर सेन ने ही उसमें भूतनाथ मंदिर का निर्माण भी किया था। भूतनाथ मंदिर का निर्माण भी किसने करवाया था? अजबर सेन ने। अब मंडी राज्य या रियासत की बात करें तो मंडी राज्य रियासत की स्थापना की थी बाहू सेन ने 1000 ईस्वी में, मंडी राज्य की। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1809 ईस्वी में ज्वालामुखी संधि संसार चंद द्वितीय और निम्न में से किसके मध्य हुई थी? 1809 की जो ज्वालामुखी संधि थी संसार चंद द्वितीय और किसके बीच में हुई थी? ऑप्शन है अमर सिंह थापा, महाराजा रणजीत सिंह, गुरु गोविंद सिंह या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या इसका राइट आंसर होगा? तो 1809 की ज्वालामुखी संधि जो थी ये हुई थी संसार चंद द्वितीय और महाराजा रणजीत सिंह के मध्य में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ हमारा राइट आंसर होगा। हुई कब थी? 1809 में, ये भी आप याद रखें। इसके अलावा देखिए महाराजा रणजीत सिंह ने अमर सिंह थापा को पराजित किया था। जो युद्ध हुआ था उसमें अमर सिंह थापा को पराजित किया था और कांगड़ा किले पर उसमें उन्होंने कब्जा किया था। और देसा सिंह मजीठिया जो थे कांगड़ा का प्रथम निज़ाम, उन्होंने उसको नियुक्त किया था। कांगड़ा का प्रथम निज़ाम कौन बना? देसा सिंह मजीठिया, ये नियुक्त किया था महाराजा रणजीत सिंह ने उसमें।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में खोखन अभ्यारण्य है? ऑप्शन है कुल्लू, किन्नौर, मंडी या लाहौल स्पीति। बताइए खोखन अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में है? तो ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ हमारा राइट आंसर है, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में देखिए कौन कौन से अभ्यारण्य हैं। Great Himalayan national park, great Himalayan national park Kullu में, कायस अभ्यारण्य, कंवर, सेंज, Tirthan, Indra Kila national park, Kheer Ganga national park, ये सभी जो हैं ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं। किन्नौर में देखिए लिप्पा असरंग, रक्षम चितकुल, रूपी भाबा, ये जो अभ्यारण्य है ये हैं किन्नौर में। मंडी के में देखिए, मंडी में बांदली सेंचुरी, नारगू अभ्यारण्य, शिकारी देवी, ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। लाहौल स्पीति की बात करें तो लाहौल स्पीति में देखिए Pin valley national park, Lahaul Spiti में है ये वाला पार्क। चंद्रताल अभ्यारण्य, किब्बर, किब्बर अभ्यारण्य जो कि सबसे बड़ा अभ्यारण्य है, किब्बर अभ्यारण्य, ये लाहौल स्पीति में स्थित है। हिमाचल प्रदेश में देखिए कुल कितने नेशनल पार्क हैं? पांच नेशनल पार्क हैं हिमाचल प्रदेश में, जिसमें कि तीन अकेले कुल्लू में स्थित हैं। कहाँ पर हैं? कुल्लू में तीन नेशनल पार्क स्थित हैं अकेले। Great Himalayan, Indra Kila national park, Kheerganga national park, ये तीनों ही कुल्लू में है। और चौथा नेशनल पार्क लाहौल स्पीति में पिन वैली नेशनल पार्क, और जो पांचवा नेशनल पार्क है सिंबल बाड़ा नेशनल पार्क, ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान किस हिमाचली ने विक्टोरिया क्रॉस जीता था? तो ऑप्शन देखिए भंडारी राम, जमादार लाला, सोमनाथ शर्मा, धन सिंह थापा। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो पहला विक्टोरिया क्रॉस हिमाचल के जो थे वो थे जमादार लाला, जिन्होंने ये विक्टोरिया क्रॉस जीता था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, जमादार लाला। कहाँ से संबंधित हैं ये? भोरंज से, डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर के भोरंज से संबंधित हैं जमादार लाला। इन्होंने पहला जो विक्टोरिया क्रॉस हिमाचल प्रदेश के पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने विक्टोरिया क्रॉस जीता था। भंडारी राम दूसरे व्यक्ति बने थे जिन्होंने विक्टोरिया क्रॉस जीता था, और ये हैं घुमारवीं बिलासपुर से। सोमनाथ शर्मा भारत के प्रथम परमवीर चक्र विजेता हैं। कहाँ से संबंधित है? कांगड़ा से सोमनाथ शर्मा। धन सिंह थापा बहादुरी के लिए इन्हें भी परमवीर चक्र प्राप्त हुआ। धन सिंह थापा ये है शिमला से। आगे देखिए last question, viceroy John Lawrence ने शिमला को अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनाया था? जॉन लॉरेंस जो वायसराय थे, कब उन्होंने शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था? ऑप्शन है 1861, 1864, 1872, 1865। बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर होगा 1864, ऑप्शन नंबर बी यहाँ हमारा राइट आंसर होगा। जॉन लॉरेंस ने शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था अठारह ईस्वी में। इसके साथ देखिए वीडियो के शुरू में ही हमने बात की थी कि पांच क्वेश्चन जो है हिमाचल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि कई बार रिपीट होते हैं एग्जाम में, वो हम आपसे पूछेंगे। आप इनका आंसर प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। तो पहला क्वेश्चन देखिए, लॉर्ड मेयो शिमला कब आए थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पूछा जाता है एग्जाम में, लॉर्ड मेयो शिमला कब आए थे? दूसरा क्वेश्चन है, किन्नौर का पुराना नाम क्या था? जरूर शेयर करें आप इनका आंसर। आगे तीसरा क्वेश्चन आपके लिए, महिमा पुस्तकालय हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? महिमा पुस्तकालय, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे नेक्स्ट देखिए, हिमालयन सर्किट पुस्तक किसने लिखी थी, ये भी आप शेयर करें जरूर। इसके आगे देखिए लास्ट क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन आपके लिए, शिमला आने वाले प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, क्या नाम था उनका, शिमला आने वाले प्रथम गवर्नर जनरल। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज की वीडियो बस यहीं तक। I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगी। जल्दी मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching patiently.